वेलकम टू आवर चैनल इंजीनियर्स वेस्ट्यूटर आज के लेक्चर में हम देखेंगे मल्टिप्लिकिशन प्रोपर्टी इसको और हम क्या बोलते हैं कॉम्प्लेक्स कॉन्वुलेशन प्रोपर्टी भी बोलते हैं तो यह प्रोपर्टी क्या कहती है अगर इफ एक्स वन एन का जड़ ट्रांसफर्म एक्स वन ओफ जड मिलता है ओकी एंड एक्स टू अफ एन का जड़ ट्रांसफर्म क्या मिलता है एक्स टू अफ जड मिलता है देन एक्स वन इंटू एक्स वन एन इंटू एक्स टू एन का जड़ ट्रांसफर्म क्या मिलेगा इसका जड़ ट्र counter integration of x1 v into x2 z by v into v inverse dv okay dv where जहांपे यह जो small v जो दिख रहा है आपको small v यह क्या है एक dummy variable है एक dummy variable है जो किस चीज के लिए use हो रहा है dummy variable used for used for contour okay contour integration यह जो contour integration आप कर रहे है ना उसी के लिए dummy variable जो है वी वो यूजड हो रहा है कि अब यह चीज हमें प्रूफ भी करनी है कि हम x1 of n into x2 of n का z transform करेंगे तो हमें यह चीज मिल रही है कि नहीं तो चलिए प्रूफ करते हैं प्रूफ स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमें मालूम है कि एक्सवन ओफ जड बराबर क्या है यह डिस इस नथिंग बट जड ट्रांस्फोर्म ओफ x1 of n ओके और यह क्या होता है समेशन n is equal to minus infinity to plus infinity ओके x1 of n into z to the power minus n होता है similarly x2 of z बराबर क्या है z transform of x2 of n ओके यह चीज क्या होती है समेशन n is equal to minus infinity to plus infinity x2 of n into z to the power minus n ओके यह तोनों चीज आपको मालूम है c now by the definition of now by the definition of by the definition of inverse z transform by the definition of inverse z transform okay x1 of n क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 1 upon 2 pi j okay contour integration of x1 of z okay into z to the power n minus 1 dz z okay यह चीज हो जाएगी अब यह चीज इसमें हम क्या कर लेते हैं z की जगा क्या रख लेते हैं v रख लेते हैं माल लिजे कि z की जगा हमें क्या रखना है let z is equal to v है तो let z is equal to v तो क्या बन जाएगा यह 1 upon 2 pi j counter integration of x1 of v into v to the power n minus 1 dv यह बन गया अपना क्या x1 of n बन गया इतना क्लियर है अब इसको क्या नाम दे दिजे x2 of z x2 of z अभी हमने देखा क्या होता है क्या होता है क्या समेशन कि एंट्टू माइनस इंफिनिटी टू प्लस इंफिनिटी ओके x2 of n इंट्टू जट्टू दी पावर माइनस एं इसको इक्वेशन नमबर 2 नाम दे दिजे इतना क्लियर है अब आगे देखिए अब सिंप्ली आपको क्या करना है अगे हम लोग देखते हैं अब निकाल दिजिए आप z transform of z transform of x1 of n into x2 of n ओके तो यह चीज़ क्या हो जाएगी समेशन n is equal to minus infinity to plus infinity x1 of n into x2 of n into z to the power minus n ओके यह हो जाएगी इतना क्लियर है अब आगे देख लेते हैं तो यहां से आपको इस समेशन n is equal to minus infinity to plus infinity x1 of n की value डाल दिजिए अभी जो आपने निकाला ना equation number one में वो चीज़ यहां लिख दिजिए x1 of n किसके बराबर है one upon two pi j contour integration ओके ओफ x1 v v to the power n minus 1 dv ओके इंटू क्या है x2 of n x2 of n into z to the power minus n यहां तर खम्नक पहुंच गए अभी सी को थोड़ा से क्या कर लेते हैं interchange कर लेते हैं interchanging the order of summation and integration तो order of summation and integration को जब आप interchange करके कैसे लिख लिजे ऐसे देखिए one upon two pi j okay counter integration of x1 v summation n is equal to minus infinity to plus infinity okay x2 of n z to the power minus n okay और यह देखिए v to the power n minus 1 ने तो इसको कैसे लिख सकते हैं v to the power n into v to the power minus 1 लिख सकते हैं dv इस way में हमने लिख लिया अब आगे देखते हैं so one upon two pi j counter integration counter integration okay of x1 of v अब इस चीज को और कैसे arrange कर लेते हैं summation n is equal to minus infinity to plus infinity x2 of n okay क्या x2 of n अब देखिए z to the power minus n है और यहां पर v to the power n है तो इसको आप कैसे लिख सकते हैं z upon v to the power minus n लिख सकते हैं बात तो एक ही है न और बचा क्या v inverse बचा और इदर dv तो इस way में हमने arrange कर लिया अब एक वात बताईए अब next हम जब देखेंगे एक चीज बताईए यहां पर कि जो अपना यह चीज है क्या यह वाला portion यह वाला portion क्या है this portion यह portion क्या है x2 of z by v तो है x2 of z by v है यह okay x2 of z में क्या होता है इस जगा सिर्फ z होता है इस जगा अब क्या है z by v है तो यह क्या हो गया x2 of z by v तो यहां पर क्या रखिए x2 of z by v तो क्या हो गया यहां से हमें क्या मालूम चला कि z transform of x1 of n and x2 of n क्या हो जाएगा 1 upon 2 by j contour integration of x1 of v into x2 into x2 of z by v it is clear into v inverse v inverse dv यही चीज हमने बोला था यही चीज हमें प्रूफ करनी थी तो यहां पर क्या हो गई यह चीज प्रूफ दो गई okay itna clear so this is the complex convolutional property of z transform so thanks for watching this video please like the video and subscribe our youtube channel